हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे इस वीडियो में Adani Power और Adani Wilmar के ऊपर। तो आज Adani Power में हुआ क्या, एग्जैक्टली सेम स्टोरी है, अपर सर्किट लगता हुआ नजर आया और वही मार्केट्स में जो अभी वापस से ग्रुप के अंदर एक रीबाउंड देखने को मिल रहा है वो कंटिन्यू था और स्टॉक भी कह सकते हैं कि आज काफ़ी बढ़िया ही करते हुए नजर आया। पूरे ग्रुप के अंदर जो हरा निशान है वो छाया रहा, इसमें कोई डाउट नहीं है। और आज जो बात सेम है कि वही अपर सर्किट जो था वो लगता हुआ नजर आया और वो का वही रह गया। देखिए मार्केट्स में आज हुआ क्या, बेसिकली Adani ग्रुप के ऊपर एक तो सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट निकल के आया जिसमें कमेटी फॉर्म हुई, लेकिन जो दूसरी एक अनएक्सपेक्टेड थिंग थी, ये तो सबको बताया था कि आज होने वाला है, पर आज जो दूसरी बड़ी चीज़ हुई वही दोस्तों ब्लॉक डील। आज जो ब्लॉक डील हुई है वो हुई है पूरे 15,446 करोड़ की, 15,446 करोड़ की दोस्तों ब्लॉक डील हुई है पर्टिकुलर चार शेयर के अंदर अंदर Adani enterprise, Adani green, Adani transmission and Adani ports. ये चार स्टॉक्स थे जिनके अंदर दोस्तों कंपनी की ब्लॉक डील हुई 15,446 करोड़ और बेचा किसने, खुद कंपनी के प्रमोटर ने, गौतम अडानी जी के द्वारा। बट अगेन ये बात ध्यान रखिएगा, इस ब्लॉक डील से होने क्या वाला है, इस ब्लॉक डील से पूरे ग्रुप के ऊपर असर पड़ेगा। बिकॉज सबसे इंपॉर्टेंट बात तो कंपनी के पास ऑलमोस्ट सोलह हज़ार नहीं, पंद्रह हज़ार, चलिए पंद्रह हज़ार पाँच सौ करोड़ के आसपास पैसा आ चुके हैं, to be precise fifteen thousand four hundred and forty six crore के आसपास कंपनी के पास पैसे आ चुके हैं, ये बात आप समझिए। दूसरी बड़ी बात क्या है, ये जो पैसा आएगा वो डेफिनेटली ये शो करता है कि हाँ इन्वेस्टर्स के अंदर कॉन्फिडेंस अभी भी हमारा है। देखिए कंपनी के द्वारा जो ब्लॉक डील हुई है, ऐसा तो है नहीं कि, कि आज उठे और ब्लॉक डील कर दी, ये सब कुछ तय रहता है, ये बात समझिएगा। कंपनी अभी रोड शोज कर रही थी और रोड शोज के अंदर कंपनी ने बेसिकली काम क्या किया है कि इन्वेस्टर्स को बोला है कि आप अभी खरीदारी करिए, बिकॉज कंपनी को पैसे की ज़रूरत थी। एफपीओ दोस्तों फ्लॉप हुआ या फिर कहें एफपीओ जो कंपनी ने कॉल ऑफ किया उसको कहीं ना कहीं तो कंपनसेट करना था ना। आज एफपीओ जो कंपनी का कॉल ऑफ हुआ है उसको कंपनसेट कैसे किया जा सकता था, या तो कंपनी और डेट ले लेती, लेकिन कंपनी पे आरोप क्या लग रहे हैं कि लगातार डेट पे डेट लिए जा रही है और ये डेट रिटर्न कंपनी की ग्रोथ है। तो ये था कि कंपनी का ऑप्शन नहीं है कि अब वो अगर डेट लेगी तो ये मार्केट में और नेगेटिव डालेगा कंपनी के ऊपर इंपैक्ट कि कंपनी फिर और डेट ले रही है। और दूसरी बात क्या कि डेट लेना कंपनी के लिए इतना आसान भी नहीं था। तो कंपनी का एक ही ऑप्शन बचा था, वो था कि कैसे भी करके अगर हम अपने Adani एंटरप्राइजेस के पाँच परसेंट शेयर मार्केट में नहीं डाल पाए, जो ठीक है, तो अब हमको शेयर्स को सेल करना पड़ेगा, सेकेंडरी सेल करना पड़ेगा यहाँ पर, और वो एग्जैक्टली कंपनी द्वारा किया गया। जैसे मैंने आपको कहा कि ये जो चीज़ें हैं ये पहले से तय रहती है कि हाँ आप बायर होंगे और हम सेलर होंगे। बिकॉज ये बात आप समझिए कि अगर आप सोचते हैं कि ब्लॉक डील ऐसी हो जाती है तो ऐसा नहीं होता है फ्रेंड्स। मार्केट्स में पहली बात फ्लोटिंग शेयर इतने थोड़ी है जितने यहाँ पे आज बेचे गए। ये बात ध्यान रखिएगा, जो फ्री फ्लोट होता है वो इतना थोड़ी होता है। पहले कंपनी की डील होती है जिसमें जो नाम है जेफरीज के द्वारा बेसिकली सारी डील करवाई गई है, ये बात भी आपको पता होनी चाहिए। तो डेफिनेटली ये बात आप इंपॉर्टेंट समझिए कि जो कंपनी का जब पैसा आया है उसको किस तरह से यूज़ करती है वो अपने आप में एक एस्पेक्ट है देखने का, बिकॉज जो पैसा है वो डेफिनेटली एक कॉन्फिडेंस बूस्ट करता है कंपनी के ऊपर कि हाँ किस तरह का यहाँ पर पूरा तरीके से कंपनी फिर से रीबाउंड करने की स्थिति में आ रही है। बट अगेन अभी हमको वेट करना पड़ेगा चीज़ों के ऊपर, अभी से कह देना कि सब कुछ सही हो गई है, अगेन ये बहुत जल्दबाजी है। सबसे बड़ी बात तो यही है कि अगले दो महीनों के अंदर यहाँ पर डेफिनेटली और क्या अपडेट्स निकल के आते हैं, बिकॉज अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात कही गई है कि रिपोर्ट ज़रूर दो मंथ के अंदर निकल के आ जाएगी जो सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी गठित करी है। लेकिन ये इंपॉर्टेंट बात है कि उसके बीच बीच में अगर सोर्सेज से भी कोई खबरें निकलती आई तो उसका भी मार्केट्स के ऊपर या फिर स्पेशली Adani ग्रुप के स्टॉक्स के ऊपर काफ़ी रिएक्शन आएगा। तो ये अब देखना है कि अब ये दो महीने के अंदर क्या रिपोर्ट निकल के आती है, क्या कोई इरेगुलरिटीज़ फाइंड फाउंड होती है। अगर नहीं होती है तो अपने आप में एक बहुत बढ़िया बात है, बट अगर हो जाती है तो फिर वो डेफिनेटली मार्केट किस तरह से देखता है उसके ऊपर हमको असर रखना पड़ेगा। बट ये है कि पूरे ग्रुप के अंदर रिकवरी आई है और पूरा ग्रुप काफ़ी बढ़िया कर रहा है। अब स्पेसिफिकली Adani Power की बात करते हैं तो तेज़ी आपको ज़रूर देखने को मिली है, अपर सर्किट देखने को मिला है, बट अब मान के चलिए लार्जली जो इसके अंदर ट्रेड है वो या तो अपर सर्किट पे होगा या तो लोअर सर्किट पे होगा। या तो इसके अंदर आपको कंटिन्यू में तेज़ी देखने को मिलेगी, अपर सर्किट लगता हुआ देखने को मिलेगा, या तो लोअर सर्किट देखने को मिलेगा। तो यही है कि इसके अंदर अभी ट्रेड करना खतरे से खाली नहीं है। मतलब सबसे पहली बात तो आपको बायर, अगर आपको बाय करना भी है तो आप अगर अपर सर्किट पे करेंगे तो मोस्ट लाइकली आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट ही नहीं हो पाएगा। क्यों क्यों एग्जीक्यूट नहीं होगा? बिकॉज कोई सेलर ही नहीं है। जब भी कोई स्टॉक है जो अपर सर्किट पे लग रहा है या फिर लोअर सर्किट पे लग रहा है, लोअर सर्किट में कोई बायर नहीं है, अपर सर्किट पे कोई सेलर नहीं है, इसलिए तो वो दोस्तों सर्किट्स लग रहे हैं। तो सबसे बड़ी दिक्कत तो ये भी है। बट अगेन जैसे मैंने कहा कि जब तक दोस्तों वो रिपोर्ट निकल के नहीं आती है ना, उसके अंदर क्या सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि आ, कोई भी शंका नहीं रहनी चाहिए, राइट। वो ट्रांसपेरेंसी की जो बात होती है ना, वो एक इन्वेस्टर और कंपनी के बीच में होनी चाहिए। अगर चीज़ें ट्रांसपेरेंट नहीं है, कुछ छुपाया जा रहा है या फिर कुछ खबरें निकल के आ रही है जो डेफिनेटली बिल्कुल कंपनी की बातों को अपोज करती है, तो ये इंपॉर्टेंट है कि उसकी जांच हो जाए। जांच में दोस्तों जो भी निकल के आएगा वो डेफिनेटली हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। फिर हमको ये पता है कि हाँ इसके अंदर कोई गड़बड़ी नहीं है, राइट। तो ये बात इंपॉर्टेंट है। बट देखते हैं कि अब होता क्या है। जैसे मैंने कहा कि स्टॉक के अंदर अपर सर्किट लोअर सर्किट लगातार देखने को मिलता है, तो मुश्किल है इसके अंदर ट्रेड करना, बिकॉज जो तेज़ी है वो एक तरफ ही जाना चालू हो जाएगी। कि अभी अपर सर्किट लग रहे हैं तो लगातार अपर सर्किट लग रहे हैं, जब वापस से गिरावट होगी फिर वापस थोड़ी लगातार लोअर सर्किट लगते हुए नजर आएंगे। तो अभी Adani Power के अंदर यही हाल है। बट यहाँ से मुझे लगता है कि ओवरऑल स्टॉक के अंदर क्योंकि बहुत गिरावट देखने को मिल गई है और वैल्यूएशन वाइज भी इतना अब महंगा नज़र नहीं आता है, तो थोड़ी बहुत तेज़ी यहाँ पर बनने की पूरी पूरी संभावना नज़र आ रही है। अब Adani wilmar पे बात करें तो डेफिनेटली यहाँ पर भी कहानी है तो सेम ही, क्योंकि अपर सर्किट यहाँ पर भी लगा है, बट यहाँ का अपर सर्किट जो है वो डेफिनेटली कोशिश हुई होती कि थोड़ी बहुत गिरावट आई, बट ओवरऑल स्टॉक में अपर सर्किट लग गया और ये भी अच्छी बात है। यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो मूव बढ़िया आ रहा है। अगेन Adani wilmar की अभी वैल्यूएशन जो है वो करीबन 65.85 की है, मतलब ये 65.85 की पी पे ट्रेड करता है। नंबर्स जो कंपनी अभी निकल के आए थे वो काफ़ी बढ़िया थे, इसमें कोई डाउट नहीं है। बट अगेन बात वही है कि जब अपर सर्किट लोअर सर्किट में कोई भी स्टॉक ट्रेड करता है तो उसके अंदर क्या टेक्निकल पोजीशन ढूंढना बहुत मुश्किल है। बट अगर इसमें आप देखेंगे एक बात तो वो साफ साफ है कि स्टॉक जो है वो डेफिनेटली अपने इन लेवल्स के आसपास अटकता है। जो एग्जैक्ट लेवल्स की मैं बात कर रहा हूँ वो है दोस्तों करीबन four eighty eight five hundred के, मतलब ये चार सौ अस्सी के आसपास बहुत गिरावट आई है। उसके बाद उससे पहले क्या हुआ था, स्टॉक एग्जैक्टली इन्हीं लेवल से गिरना चालू हुआ। तो वो लेवल्स बहुत इंपॉर्टेंट है कि किस तरह से वो लेवल्स बचाता है। बट उसके बाद क्या है कि four thirty eight, four forty के लेवल आपको समझना पड़ेगा। चार सौ चालीस रुपये का जो लेवल है वो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। ऊपर में कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट है, चार सौ अस्सी के आसपास का। ये दो लेवल जो चालीस चालीस के हैं ना, ये इंपॉर्टेंट है, बिकॉज अगर ये लेवल स्टॉक ने क्रॉस कर दिए तो it's well and good. But अगर ये फोर फोर्टी के ऊपर निकल नहीं पाता है और वापस से गिरावट हो जाती है, फर्स्ट तो लेवल ये बात ध्यान रखिएगा कि चार सौ चालीस का है। उसके बाद आता है four thirty eight, sorry four thirty eight के बाद आता है करीबन फोर एट्टी के आसपास का। बिकॉज ये दो लेवल्स अगर दोस्तों कंपनी तोड़ देती है, स्टॉक तोड़ देता है बेसिकली, तो फिर तेज़ी बढ़िया बन सकती है टेक्निकली। ओवरऑल मुझे ये लगता है कि टेक्निकली से ज़्यादा कंपनी जो है वो भी न्यूज़ ड्रिवन है, तो जैसे जैसे जो न्यूज़ निकल के आएगी उस पर स्टॉक जो है वो रिएक्शन देगा। अब एक और रिपोर्ट ज़रूर निकल के आई थी आज। अब अगेन एक सोर्सेज से न्यूज़ निकल के आई है कि foreign investor to seek review of enhanced Indian rules after Adani rout. और ये खबर कब निकल के आई है? ये खबर आज ही निकल के आई है। ये इंपॉर्टेंट बात आपको बताता हूँ, देख लीजिए टाइमिंग कौन सा है, मार्च सेकेंड ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, आठ बज के पाँच मिनट पे। तो ये लेटेस्ट रिपोर्ट निकल के आई है अडानी ग्रुप के ऊपर, या फिर कहूँ लेटेस्ट सोर्सेज से न्यूज़ निकल के आई है, जिसमें फॉरेन इन्वेस्टर्स यहाँ पर चाहते हैं कि जो भी इंडियन रूल्स है बेसिकली मार्केट रेगुलेटर के, उस पर एक वापस से रिव्यू बैठे। अब ये एक लॉबी है जो रिप्रेजेंट करती है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर यानी एफ पी आईज़ का, और जो कंपनी है वो कहती है कि जो ऑफशोर फंड्स के आरोप लग रहे हैं या फिर जो भी ऑफशोर फंड्स आ रहा है उसका आखिर बेनिफिशियल ओनर कौन है। जैसे कि हिंडनबर्ग ने कहा है कि इनका बेनिफिशियल ओनर जो है वो विनोद अडानी जी, गौतम अडानी जी के भाई। तो अब अगर वो है तो ये पैसा कैसे आ रहा है, ये इंपॉर्टेंट बात दोस्तों कही गई है। अब देखते हैं कि मार्केट्स कल इस पर रिएक्ट देते हैं कि नहीं, बिकॉज ये खबर अपने आप में काफ़ी बड़ी है। बिकॉज एक तरफ तो फॉरेन इन्वेस्टर्स कंपनी में पैसा डाल रहे हैं, जैसा अभी आज आपको पता चला ब्लॉक डील के जरिए, और एक फॉरेन इन्वेस्टर्स का ग्रुप है जो चाहता है कि कंपनी के अंदर और जांच हो, सेबी और जांच करे कि ये बेसिकली ऑफशोर फंड्स कौन है, ऑफशोर इन्वेस्टमेंट कौन है जो अडानी ग्रुप के अंदर आ रहे हैं। तो ये डेफिनेटली हम कह सकते हैं कि अब इसके ऊपर फिर से अगर कुछ खबर और ऊपर निकल के आती है या फिर आ, कुछ और कंसर्न निकल के आती है तो वो अपने आप में देखने वाली बात होगी। बिकॉज ये एक रिपोर्ट निकल के आई है जिसमें Asia securities industry and financial market association A S I F M A इनके द्वारा दोस्तों ये बेसिकली डाला गया है सेबी को रिक्वेस्ट या फिर कह सकते हैं कि यहाँ पर उनसे कहा गया कि आप जांच करके बताइए कि इस ऑफशोर फंड का बेनिफिशियल ओनर कौन है। तो अब देखते हैं कि क्या होता है। बिकॉज अगर मार्केट कल इस पर रिएक्ट करता है तो अगेन ये कोई खास अच्छी खबर नहीं है कि वापस से अभी भी कंपनी के ऊपर फॉरेन इन्वेस्टर्स का भरोसा उतना नहीं दिख रहा है। बट एक जगह कंपनी के शेयर्स खरीदे जा रहे हैं जो डेफिनेटली पक्की बात है, तो वहाँ पर तो कंपनी के इन्वेस्टर्स, फॉरेन इन्वेस्टर्स का भरोसा दिख रहा है। तो अब देखते हैं क्या होता है, बट ये खबर भी आपके सामने शेयर करना इंपॉर्टेंट था। तो इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.